नमस्कार और आदाब। आज शनिचर है, अप्रैल के 9 तारीख। पेश है आपके लिए Saat Din के खबरें। ये सबको पता है कि यूक्रेन और रुसलैंड के बीच जो जंग, जो oorlog हो रहा है, इसका असर internationale Olieprijzen पर होगा और हो रहा है। इसका असर हुआ है internationale Olieprijzen पर। Olieprijs जो है मार्च महीना के वास्ते एक रिकॉर्ड hoogte पर आई है, 130 US dollar पर बैरल, और इस वक्त दाम है tussen de 100 en 110 US dollar एक बैरल के वास्ते। जनवरी महीना में दाम जो है, प्राइस जो है अभी 80 US dollar था एक बैरल के वास्ते। जो Suriname देश का पंप प्राइस है ये हर महीना बदला जाता है, इसमें एक aanpassing आती है और ये है नया internationale Olieprijs के आधार पर। जो oorlog है, जो जंग हो रहा है, तो इसके असर लीटर प्राइस पर होगा और हुआ है। और हम आपको बता दें कि जो प्राइसन है ये अप्रैल महीना के वास्ते Ministerie van Financiën en Planning ऐलान किए हैं कि होना चाहिए था। Unleaded के वास्ते 22 SRD 47 सेंट, ये एक verhoging है 3 SRD 4 सेंट से, और 24 SRD 24 diesel के वास्ते ये एक verhoging है 4 SRD 37 सेंट से। Ministerie van Financiën en Planning ये जानकारी हमें दिए है और ये बताए है कि यह दाम जो अभी हम आपको बताए हैं इसमें गवर्नमेंट टेक जो है अभी जोड़ती नहीं किया गया है। अगर गवर्नमेंट टेक इसमें जोड़ती किया जाता तो दाम होता अनलेडेड के वास्ते 25 SRD 97 और डीजल के वास्ते 27 SRD 39। सरकार ये तय किए है कि ये गवर्नमेंट टेक जो है जनता के लिए इस महीना के वास्ते निकाला जाएगा। दाम से, ओली प्राइस से, पंप प्राइस से इस वक्त के लिए गवर्नमेंट टेक इसमें जोड़ती नहीं किया गया है। तो हम आपको ये बता दें कि Suriname देश का इकोनॉमी जो है इस वक्त बढ़ंती की ओर जा रही है, धीरे धीरे संभल रहा है। तो ये समय पर इस वक्त के वास्ते जब इकोनॉमी स्टेबलाइज होता है तो सरकार ये फैसला लिए है कि Suriname देश के जो जनता है इन लोगों को काफ़ी झटका लगता अगर लोग पूरा दाम इस पर जोड़ती करते और इतना महंगा पंप प्राइस इनके वास्ते, तेल के वास्ते पंप के पास लोगों को भरना पड़ता।
तो सरकार ये फैसला लिए है कुछ समय के वास्ते सब्सिडियर करने के वास्ते, और सब्सिडियर करने का मतलब है कि ये पैसा कहाँ से आएगा, बहुत से लोग ये सवाल किए हैं। तो सरकार ये बताई है कि ये सब्सिडी korting जो सरकार जनता के लिए तय किए है डीजल और unleaded के वास्ते, जो एक्स्ट्रा inkomsten से आएगा जो Staatsolie देगा ये है सरकार को। तो इससे अब तय हुआ है कि नया पंप प्राइस जो है ये अप्रैल महीना के वास्ते डीजल के लिए आपको भरना है 19 SRD 87 और unleaded के वास्ते 20 SRD 95। ये ऑफिशियल दाम है पंप प्राइस जो है डीजल और अनलेडेड का। Plattebrug जहाँ पर है Waterkant, जहाँ PG eindhalte है, यहाँ पर इस वक्त एक toiletgroep बनाया जाता है। ये openbare toiletten रहेगा। ये एक प्रोजेक्ट का हिस्सा है जिसमें तय हुआ है कि पांच अनेक जगह पर शहर पारामारिबो में toiletgroep बनाया जाएगा। Openbare toiletten की कमताई के वजह से ये तय हुआ है, ये फैसला लिया गया है जनता के वास्ते। और binnenstad में जो wildplassen इस वक्त होते हैं तो इसको रोकने के या कम करने के वास्ते। Districtscommissaris Ricardo Bhola Paramaribo Noordoost का कहते हैं कि लोग एक samenwerking तय किए हैं एक particuliere ondernemer के साथ और commissariaat के साथ, दोनों एक साथ मिलकर काम करने वाले हैं। इसमें हर एक के वास्ते ये फ़ायदा होगा, ये districtscommissaris भोला ने कहे हैं। इस वक्त शहर में काम हो रहा है, मरम्मत होता है, साथ में साफ किया जाता है और लोगों के लिए एक और सुरक्षित शहर बनाया जाता है। इस वक्त भी ordening लाया जाता है openbare markten पर और उन लोगों को हटाया जाता है Jodenbreestraat से जो सड़क के किनारे अपना माल बेचते हैं। हम आपको ये बता दें कि जनता की हिफाजत के वास्ते कहा गया है, ऐसा फैसला लिया जाता है और शहर जो है साफ किया जाता है। ये जो trottoir है, verlichting है और afwateringssysteem जो है ये भी agenda पर रखा गया है, इस पर भी काम होगा। और ये भी आपको बता दें कि Openbare Werken, Ministerie van Openbare Werken जो है कुछ ondernemers के साथ मिलकर काम कर रहे हैं और ये एक कंटिन्यू प्रोसेस रहेगा, धीरे धीरे ये होगा, इसमें कुछ समय लगेगा, ये binnenstad जो है और बेहतर बनाने के वास्ते। President Chandrikapersad Santokhi बीते हुए बीफे को ये बताए हैं कि एक kabinetswijziging आने वाली है। कुछ मिनिस्टर्स जो है बदला जाएगा, ये कहा गया है, लेकिन अभी तक ऑफिशियल खबर नहीं आई है बाहर कि कौन से मिनिस्टर्स रिशफल होगा। नाम लिया जाता है minister Economische Zaken en Technologische Innovatie का Saskia Walden का, Justitie en Politie का minister Kenneth Amoksi का और Grond- और Bosbeheer का minister Dinotha Vorswijk प्रेसिडेंट संतोखी बीफे को बताए है कि एक evaluatie दो हफ़्ते के बीच होगा सरकार का और एक kabinetsherschikking होने वाली है। लेकिन अभी तक प्रेसिडेंट खुद नाम नहीं लिए हैं। ये सिर्फ़ लोगों ने के कहते हैं कि कुछ नाम लिया गया है या कुछ नाम लिया जाता है, लेकिन प्रेसिडेंट की तरफ़ से अभी तक कोई ऑफिशियल नाम बाहर नहीं आए हैं। Suriname से luchtvaartmaatschappij Suriname Airways जो है, ये अफसोस करते हैं कि एक persbericht बाहर आई है, जिसमें गलत informatie, गलत जानकारी दिया गया है, informatie जानकारी दिया गया है जो सही नहीं है और ये खबर भी सोशल मीडिया के ज़रिए फैलाया गया है। एक passagier जिसका सेहत ठीक नहीं था, इनका तंदुरुस्ती अचानक हवाई जहाज़ में बिगड़ गया था, तो ये बताया गया है कि ये passagier, ये यात्री का देहांत ये हवाई जहाज़ में, vliegtuig में हो गया है। लेकिन Suriname एयरवेज कहते हैं ऑफिशियल persbericht में कि ये बात बिल्कुल सच नहीं है। फ़्लाइट PY 994 जो अप्रैल के 3 तारीख को उड़ान करने वाले थे, इसमें पता चला है कि एक यात्री, एक passagier का हालात जो है, इनका तंदुरुस्ती जो है ख़राब हो गया है। उस वक्त हवाई जहाज़ vliegtuig में एक डॉक्टर मौजूद था और जितना वो कर पाए हैं उतना मदद वो किए हैं। हम आपको ये बता दें कि ये डॉक्टर ये डॉक्टर जो है, ये डॉक्टर जो है, ये कहे हैं कि जो करीब का Luchthaven है वहाँ पर एक लैंडिंग करना है, एक tussenstop करना है medische assistentie के वास्ते, ये है मदद के वास्ते, इस पेशेंट के इलाज के वास्ते। ऐसा हमेशा होता है, एक medisch spoedgeval अगर होता है तो स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स प्रोसीजर्स जो है SOP, इसका toepassing होता है, ये लागू रहता है और totaal crew जो है, पूरा क्रू जो है क्रू जो है ये हवाई जहाज़ का जो लोग उड़ान करते हैं, जो लोग वहाँ पर उस समय काम पर रहते हैं, इन लोगों को इस बारे में पता है और इन लोगों को इस बारे में भी ट्रेनिंग दिया जाता है, इन लोगों को ट्रेन किया जाता है। Suriname एयरवेज ये बताए है कि ये सब वामोस एयर के साथ, एक ऑपरेटिंग कैरियर वामोस एयर के साथ उड़ान कर रहे थे और international और यूरोपीय standaarden के मुताबिक certificeer किया गया है, ये सब उड़ान करते हैं। Suriname एयरवेज ये अफसोस करते हैं कि एक यात्री, एक passagier का देहांत हुआ है, लेकिन ये persbericht में बताया गया है कि ये हवाई जहाज़ में नहीं हुआ है और Suriname एयरवेज जो है अपना शोक संवेदना इस परिवार को प्रस्तुत किए हैं।
सुनने वालों, हम आपको बता दें कि ligdagtarieven जो है अस्पतालों में, ziekenhuizen में, ये भी ऊंचा हुआ है 34%, 34% से। Nationale Ziekenhuisraad जो है, Staatsziekenfonds के साथ ये सब मिलकर बातचीत किए हैं। Staatsziekenfonds जो सरकार का है, तो कहिए सरकार और Nationaal Ziekenhuisraad जो है एक साथ मिलकर ये सब बातचीत करने के बाद बुध को तय हुआ है, लोग सहमत हुए हैं ये 34% verhoging के वास्ते, tariefsverhoging के वास्ते ligdagtarieven verhoog किया जाएगा। पिछले हफ्ता सुक को सरकार और यह SZF, ये सब NZR के साथ एक spoedvergadering लगाए थे। Ligdagtarieven के बारे में जो aanpassing आना चाहिए, एक प्रस्ताव पेश किया गया था। और हम आपको बता दें कि NZR जो है ये voorstel, ये प्रस्ताव पर गौर किए हैं और गौर करने के बाद इस पर वापस आए हैं और कहे हैं कि लोग इससे राज़ी हुए हैं। बुध को ये voorstel aanpassing का, इस वक्त का जो tarieven है, ligdagtarieven जो है, ये aanpassing के बारे में बातचीत करने के बाद ये अब तय हुआ है कि ये aanpassing होगा 34% का। Begin augustus, augustus पिछले साल 2021 में tarievenaanpassing आए थे, 121% का aanpassing था और तब से ये tarieven जो है लागू थे। और ये बताया गया है कि अगर देखा जाए कि कितना ज़्यादा koers ऊंचा हुआ है, क्योंकि जितना componenten है जो zorgsector में लोगों की ज़रूरत है, ये सब बाहर देश से आते हैं और यूएस डॉलर का इसमें काम में लाया जाता है, इसके लिए भरना चाहिए। तो ये ठीक नहीं है, मतलब हानि है अस्पतालों के वास्ते, हानि होता है और लोग अपना खर्चा नहीं उठा पाते हैं और सामान नहीं खरीद पाते हैं। तो ये ligdagtarieven जो है, इसको ऊंचा करना ये बहुत ज़रूरी था। ये aanpassing आ चुका है, तो हम आपको बता दें कि लोग सहमत हुए हैं। Ministerie van Financiën en Planning ये भी कहे हैं कि जितना achterstanden है uitbetaling का, openstaande reçus का, मतलब जितना पैसा अस्पतालों को मिलना चाहिए, धीरे धीरे Minister Financiën van Planning का ये भरने वाले हैं। हम आपको बता दें कि बहुत से ऐसे पैसा भरना है और ये है 2012 से पैसा जो नहीं भरा गया है अब तक। हम आपको बता दें कि एक रकम है सिर्फ Academisch Ziekenhuis Paramaribo को जो भरना है, यह है 40 miljoen SRD का। NZR जो है सरकार से बातचीत किए हैं और कहे हैं जहाँ तक मुमकिन है और जहाँ तक हो पाएगा इन लोगों को ये पैसा जितना जल्द हो सके भरना चाहिए। सरकार भी ये कहे है कि वो पूरा तौर से कोशिश कर रहा है और जहाँ तक सरकार के लिए मुमकिन रहेगा ये पैसा अस्पतालों को भरा जाएगा।
पिछले हफ्ता हम आपको बताए थे कि Javaanse organisaties, जाबी organisaties जो है, ये सब एक petitie पेश किए हैं मिनिस्टर ब्रोंतो सोमोहार्जो को, और लोग चाहते हैं कि Javaans Nieuwjaar जो है एक nationale vrije dag कहलाया जाए Suriname देश में। सरकार से गुजारिश किया गया है इस पर गौर करने के वास्ते। अभी तक सरकार इस पर कोई फैसला नहीं लिए है, लेकिन हम आपको बताना चाहते हैं कि vicepresident Ronnie Brunswijk कहे हैं कि ये जाबी लोगों के साथ, Javaanse gemeenschap के साथ सहमत है और vicepresident कहते हैं कि इनके देखने में ये होना चाहिए, इन लोगों को ये vrije dag जो है देना चाहिए। अभी तक ऑफिशियल खबर सरकार की तरफ से नहीं आई है, लेकिन vicepresident Ronnie Brunswijk जो है ये सहमत है इस बात से कि ये vrije dag Javaans Nieuwjaar एक nationale vrije dag होना चाहिए। एक bromfietser का देहांत हुआ है। 28 साल का bromfietser Lionel Vrede, बुध के शाम अप्रैल के 6 तारीख इसका देहांत हुआ है। इसका हादसा हुआ एक personenauto के साथ और उसके साथ लोग इन्हें Academisch Ziekenhuis Paramaribo में दाखिल किए हैं, काफ़ी घायल अवस्था में। Politie Nieuwe Haven का जब खबर बुध को मिला है तो गए हैं जहाँ पर aanrijding हुआ था, kruising Fred Derbystraat और Nieuwe Domineestraat, तो वहाँ पर ये bromfietser सड़क पर था घायल अवस्था में। इनको एम्बुलेंस के साथ लोग ले गए Spoedeisende Hulp Academisch Ziekenhuis Paramaribo में और अफसोस के साथ कहना है कि शाम के समय बुध को इसका देहांत हॉस्पिटल में हो गया है। 28 साल का bromfietser Lionel Vrede। ये onderzoek से, खोजबीन से अब तक पता चला है कि लायनल फ्रेड जो है ये Fred Derbystraat से गुजर रहा था और ये automobilist, ये गाड़ी जो है ये Nieuwe Domineestraat से निकला है, लेकिन kruising पर ये voorrang नहीं दिए है और जाकर ये bromfietser से टकराया है। Rijbewijs ये 56 साल का automobilist का पुलिस ले लिए है खोजबीन के दौरान। ये नशे के हालात में नहीं था। लाश जो है लायनल फ्रेड का ये Openbaar Ministerie के कहने पर obductie के वास्ते कब्जे में लिया गया है और आगे खोजबीन हो रहा है। इलाका कोमोवेन में 20 अप्रैल के 7 तारीख से पहला आउटडोर जिम जो है, आउटडोर जिम जो है ओपन एयर का, खुली हवा में ये स्पोर्ट फैसिलिटी का खुलासा या उद्घाटन किया गया है और ये हुआ है प्रेसिडेंट चंद्रिकाप्रसाद संतोखी के जरिए। इससे एक स्वस्थ जीवन में लोगों को मदद मिलना चाहिए और ये है gezonde leefstijl के वास्ते कहा गया है प्रेसिडेंट के जरिए। प्रेसिडेंट कहते हैं कि यह ऑफिशियल ओपनिंग उन्होंने किए हैं, इससे ये जिम जो न्यू अम्स्टर्डम पर आई है, ये Pan American Health Organization मतलब Pan Amerikaanse Gezondheidsorganisatie PAHO के मदद से हुआ है। ये प्रोजेक्ट जो है ये जिम बनाया गया है। सेफ एक्सरसाइज एरिया प्रोजेक्ट जो पिछले साल शुरुआत हुआ है, इससे लोग चाहते हैं कि लोग स्पोर्ट करें, लोग Bewegen en sporten में लोगों को आ, कहा जाता है करने के वास्ते एक हेल्थी लाइफस्टाइल, एक अपनी सेहत के वास्ते लोगों को अपना लाइफस्टाइल जो है बदलना चाहिए। और इससे प्रेसिडेंट संतोखी ने कहा है कि लोगों को begeleiding मिलेगा और मिलना चाहिए, लाइफ और gezinscoaching और begeleiding लोगों को मिलना चाहिए। जो ज़्यादा ambtenaren जो है इन लोगों को सेलेक्सी किया जाएगा और इन लोगों से ये सवाल किया जाएगा, vrijwillige training इन लोगों को दिया जाएगा। प्रेसिडेंट कहते हैं sporten और beweging जो है ये बहुत ज़रूरी है, इससे specialistische behandeling के लिए और कम लोग जाएगा, लोग तंदुरुस्त रहेंगे और इससे zorgsector पर जो दबाव है और जो खर्चा, ज़्यादा खर्चा सरकार को होता है इसमें, तो ये कम होगा, क्योंकि अस्पतालों में काफ़ी मरीज़ों का वहाँ पर भर्ती किया जाता है इलाज के वास्ते, लेकिन एक gezonde leefstijl रहेगा और लोग sporten और bewegen में हिस्सा लेगा तो ज़रूर हो सकता है कि ये जो patiënten हैं और कम भर्ती होंगे, लोग और स्वस्थ रहेंगे और तंदुरुस्त रहेंगे और इन लोगों को अस्पतालों में दाखिल करने के लिए ज़रूरी नहीं पड़ेगा। एक उम्दा dieet और voorlichting की ज़रूरत है, begeleiding की ज़रूरत है, किस तरह से लोगों को sporten और bewegen में हिस्सा लेना चाहिए। Chronische ziekten जो है इसका जो खर्चा होता है अगर एक मरीज़ को दाखिल किया जाता है अस्पताल में, ये काफ़ी ज़्यादा होता है और कहा जाता है ये 80% जो है budget का Ministerie van Volksgezondheid का इसमें खर्च होता है, यह है curatieve zorg में। प्रेसिडेंट संतोखी कहते हैं कि ये आउटडोर स्पोर्ट फैसिलिटी जो है जनता को भी एकत्र लाते हैं और एकता बढ़ाने के वास्ते ये भी बहुत ही उम्दा रहेगा। तो और भी स्पोर्ट फैसिलिटेशन आने वाले हैं। प्रेसिडेंट ने जनता से गुजारिश किए हैं एक हेल्थी लाइफस्टाइल को अपना ज़िंदगी में लोग इसमें इससे काम करें, इसको अपने ज़िंदगी में लोग एक हेल्थी लाइफस्टाइल का इस्तेमाल करें और bewegen और स्पोर्ट करना ये बहुत ज़रूरी है। नवरात्रि पर्व जो इस वक्त चल रहा है, इसके मौके पर पहली मर्तबा प्रेसिडेंशियल पैलेस के बगीचे में बीते हुए बीफे को एक पूजा वहाँ पर आयोजित किया गया था, प्रेसिडेंट चंद्रिका प्रसाद संतोखी और फर्स्ट लेडी मलेसा संतोखी सनीचरी के ज़रिए। हम आपको ये बता दें कि ये जो नवरात्रि का अहमियत है इसके बारे में प्रेसिडेंट संतोखी ने बातचीत किए है और कहा है समाज और देश के लिए ये बहुत ज़रूरी है ऐसा करने के लिए, ये प्रार्थना पूजा पाठ करने के वास्ते। हम ये नवरात्रि के मौके पर ये जो पूजा हुआ है प्रेसिडेंशियल पैलेस में, बहुत से लोग वहाँ पर निमंत्रण पाए थे, बहुत से लोग वहाँ पर मौजूद थे।
पहली बार जो है सालों के बाद नवरात्रि पर्व, माह रमज़ान और पासन लगभग एक ही समय पर आए हैं, एक ही समय पर है और एक ही समय पर मनाया जाता है। और इस पर नज़र रखते हुए प्रेसिडेंट ने कहा है कि हमें अलग-अलग यानी अन्य मज़हब होते हैं Suriname देश में, लेकिन एकताई भी दिखाई देता है। एक साथ मिलकर रोग को ऊपर वाला को याद करते हैं, देश और जनता के फ़ायदे के लिए, जनता के भलाई के वास्ते, देश के फ़ायदे के लिए प्रार्थना और इबादत किया जाता है। कुछ दिनों बाद वहीं पर इफ्तारी का भी एक प्रोग्राम रखा गया है, यह होगा और उसके बाद पासन भी मनाया जाएगा। हम एक ही देश में रहते हैं और एक साथ मिलकर रहना चाहिए, एक दूसरे का इज्जत हमें करना चाहिए। Suriname देश में अलग-अलग मज़हब के लोग एक साथ मिलकर रहते हैं, एक साथ प्रार्थना और इबादत करते हैं, देश और जनता के बुद्धि, ज्ञान और तंदुरुस्ती के वास्ते। ये जो प्रेसिडेंट ने कहा है नवरात्रि के अवसर पर, ये पूजा जो हुआ है प्रेसिडेंशियल पैलेस पर। नवरात्रि पर्व है, नवरात्रि पर्व के मौके पर हर एक हिंदू भाई बहन को हम याद करते हैं, शुभकामनाएं हम देते हैं, बधाइयाँ पेश करते हैं, शुभ नवरात्रि हम कहते हैं। चंद और दिन बाकी है, तो इसी मौके पर आप, आप सभी को शुभकामनाएं दिया जाता है। अभी इस महीना भर माह रमज़ान के महीना जो है तो रोज़ा का महीना है, लोग रोज़ा रखेंगे और इस महीना के अंत या मई महीना की शुरुआत में ईद उल फित्र मनाया जाएगा। रोज़ा रखने के बाद ये ख़ास दिन भी आता है, तो माह रमज़ान के मौके पर सभी मुस्लिम भाई बहनों को मुबारकबादी हम पेश करते हैं। आप सभी को माह रमज़ान मुबारक हो। यहाँ तक आज प्रोग्राम Saat Din आप सुने हैं। शुक्रिया, नमस्कार और खुदा हाफिज़।